दोस्तों, इस video में हम pivot table A to Z setting के Part-2 के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक Part-1 नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं और ऊपर आई बटन पे भी मैंने दे दिया है, आप जाके वहां से चेक कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, video को आरंभ करते हैं। Namaskar Dosto, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों, पिछले video में हमने यहाँ से यहाँ तक सारे सेटिंग के बारे में डिटेल से बात किया था और इस video में हम यहाँ से यहाँ तक सारे सेटिंग के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, video के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा, video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो आइए video को शुरू करते हैं। मैं इसको अभी डिलीट कर देता हूँ, मैं फिर से Pivot Table यहाँ लगाऊंगा। यहाँ आप देख रहे हैं कंपनी के नेम दिए गए हैं, ये हमारा टेलीकॉम कंपनी के नेम है, वोडाफोन, BSNL etcetera, ठीक है। ये हमारे कस्टमर के नेम है और यहाँ उनके रिचार्ज दिए गए हैं। 2015 में इन्होंने कितने का रिचार्ज कराया है और 2016 में इन्होंने कितने का रिचार्ज कराया है। इस पर हम pivot अप्लाई करने जा रहे हैं। हम क्या करेंगे, इस पर कर्सर रखेंगे, इंसर्ट पे जाएंगे, Pivot Table पे जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको Pivot Table नहीं आता तो मैंने सारे लेसन का link basic to advance description box में भी दे दिया है और ऊपर आई बटन पे भी दे दिया है, आप जाके चेक कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ एग्जिस्टिंग वर्कशीट सेलेक्ट करेंगे और लोकेशन हम यहाँ देंगे, राइट, क्योंकि हमें Pivot Table यहीं क्रिएट करना है। अगर हम न्यू वर्कशीट लेते तो हमारे न्यू वर्कशीट पे Pivot Table क्रिएट हो जाता है, राइट। तो हम क्या करेंगे, अब ओके करेंगे तो आप देखेंगे हमारा यहाँ Pivot Table आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, कंपनी नेम को लेंगे रो सेक्शन में, राइट, कस्टमर नेम को भी लेंगे रो सेक्शन में और रिचार्ज इन 2015 को वैल्यू सेक्शन में और इसे भी वैल्यू सेक्शन में, राइट। तो यहाँ आप देखिए अब हमारे पास आ गया company wise customer wise recharge details, यानी किस कस्टमर ने कितने का रिचार्ज कराया उसका डिटेल्स आ गया कंपनी वाइज, यानी एयरटेल में हमारे कितने कस्टमर हैं और कितने कितने का रिचार्ज कराया उसकी डिटेल्स आ गई, राइट। तो अब चलिए हम अपने सारे ऑप्शन की ओर मूव करते हैं। हमने यहाँ तक पिछले video में बात कर लिया था डिटेल से, ठीक है। अब हम यहाँ से यहाँ तक बात करें तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये फील्ड सेटिंग से स्टार्ट करेंगे क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको काफ़ी पसंद आएगा, ठीक है। तो जैसे अभी हम इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो अभी आप देख रही हैं हमारे पास यहाँ क्या लिखा है, कंपनी, क्योंकि हमारा कर्सर अभी आप देखिए कंपनी पे है, राइट। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे और फिर सेटिंग पे जाएंगे तो अभी हमारा यहाँ कंपनी नेम हाईलाइट होगा। इसे हम चेंज कर सकते हैं। अगर हम इसे चेंज करना चाहें तो हम लिखना चाहें अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग तो हम यहाँ टेलीकॉम लिख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए टेलीकॉम हमने लिखा और ओके किया तो अभी क्या होगा, हमारा यहाँ मेन डेटा में हमारा कुछ भी चेंज नहीं होगा। आप देख रहे हैं हमारा company company as it is है, लेकिन हमारा यहाँ जो Pivot Table फील्ड है इसमें आप देखिए हमारा टेलीकॉम हो गया, ठीक है। तो अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप कर सकते हैं। अब हम कर्सर अगर यहाँ पे रखेंगे तो अभी आप देखिए हम फील्ड सेटिंग में जाएंगे तो हमारा आप देखिए कस्टमर नेम हाईलाइट होने लगा है। तो हम इसे भी एडिट कर सकते हैं, अगर हम चाहें अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से तो चेंज कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो इसे एम्प्लॉय नेम लिख सकते हैं, अगर ऐसी रिक्वायरमेंट है हमारी तो, ठीक है। तो अभी आप देखिए ये हमारा एम्प्लॉय नेम में कन्वर्ट हो चुका है, राइट।
तो अब चलिए अपने इंटरेस्टिंग सेटिंग्स की ओर मूव करते हैं। हम फिर से जाएंगे इस फील्ड सेटिंग में, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास है सब टोटल्स एंड फिल्टर्स, ठीक है। इसमें हमारा पहला जो आ रहा है सब टोटल्स में ऑटोमेटिक, नन एंड कस्टम, ठीक है। तो ऑटोमेटिक क्या है, ये हमेशा इसे बाय डिफ़ॉल्ट excel की तरफ से रहता है ऑटोमेटिक। तो ये हमारा अभी आप देख रहे हैं यहाँ हमारा सम आ रहा है, इन दोनों का सम यहाँ ऊपर में आ रहा है। इसी तरह हर कंपनी का सम है, आप देख रहे हैं इन तीनों, इन दोनों का सम यहाँ पे है और इन दोनों का सम यहाँ पे है। इसी तरह सारे का सम आप देखें आ रहा है, राइट। अभी हम फिर से चलते हैं फील्ड सेटिंग में और हम अगर यहाँ नन कर देंगे तो अभी आप देखेंगे क्या होगा, हमारे ये जो सब टोटल आ रहा था वो हट जाएगा। इसे आप यहाँ से भी हटा सकते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया था ये यहाँ से, ठीक है, इसे आप यहाँ से भी परफॉर्म कर सकते हैं। फिर चलते हैं हम फील्ड सेटिंग में, यहाँ आ रहा है कस्टम, ये सबसे इंटरेस्टिंग है। देखिए अभी होगा क्या, मैं सम को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। अब मैं इसे सेलेक्ट करता जा रहा हूँ, आप देख रहे हैं मैंने मैक्स को भी सिलेक्ट कर लिया और मिन को भी सिलेक्ट कर लिया है, राइट। तो अभी होगा क्या, आप ओके करेंगे तो अभी आप देखिए मेरे पास हर कंपनी की डिटेल्स आ चुकी है, यानी एयरटेल में कितने का रिचार्ज हुआ टोटल, देखिए 830 का है 2015 में एंड 2016 में 996, राइट। और इसके सामने आ गया कितने नंबर ऑफ कस्टमर ने रिचार्ज किया, ये भी काउंट होके आ गया। एवरेज हमारा क्या रिचार्ज था पर कस्टमर, हमारा एवरेज क्या रिचार्ज हो रहा था ये भी आ गया हमारे पास। मैक्सिमम कितने का रिचार्ज हुआ ये भी आ गया और मिनिमम कितने का रिचार्ज हुआ ये भी आ गया। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप इसे कर सकते हैं, काफ़ी अमेजिंग फीचर्स है, बहुत लोग नहीं जानते इसके बारे में, ठीक है। फिर से हम अपने सेटिंग की ओर मूव करते हैं, फील्ड सेटिंग पे आया। अभी आप देख रहे हैं हमारे पास इतने सारे सेलेक्ट मैंने किए थे, अब मैं इस पर क्लिक करूँगा और सबको हटा दूंगा, राइट। अब मुझे अगर सिर्फ काउंट करना है इनका तो हम क्या करेंगे, सिर्फ काउंट पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। तो अभी मेरे पास देखिए सिर्फ काउंट होके आ रहा है कि एयरटेल में हमारे दो कस्टमर हैं, बीएसएनएल में हमारे तीन कस्टमर हैं, जियो में हमारे तीन हैं। इस तरह आप देख रहे हैं हमारे पास काउंट करके आ रहा है, राइट। फिर से हम चलते हैं फील्ड सेटिंग में और अभी अगर आपको एवरेज करना है तो आप एवरेज पे क्लिक करेंगे तो आपका दोनों सेलेक्ट हो रहा है, तो आप काउंट पे क्लिक कर देंगे तो काउंट हट जाएगा, ठीक है। और अब आप एवरेज पे क्लिक करेंगे तो अभी आप देखेंगे हमारा एयरटेल पे एवरेज रिचार्ज आ गया 415 का है एवरेज रिचार्ज पर कस्टमर। और इसी तरह हमारे पास सारे डिटेल्स आ चुके हैं, ठीक है। फिर से हम चलते हैं फील्ड सेटिंग में। इसी तरह आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, आपकी जैसी रिक्वायरमेंट आप परफॉर्म कर सकते हैं, राइट। अब हमारा दूसरा आता है लेआउट एंड प्रिंट, इस पे हम आते हैं। इसमें सबसे पहला ऑप्शन हमारा क्या आता है, आप देख रहे हैं show item labels in outline form. तो अभी हमारे इसमें दो ऑप्शन है, display label from the next field in the same column, ठीक है, कॉम्पैक्ट फॉर्म है। अगर मैं मान लीजिए इस पर सिर्फ क्लिक करता हूँ, मान लीजिए मैंने दोनों टिक हटा दिया, तो अभी होगा क्या, आप देखिएगा, ओके करता हूँ तो पहला हमारा क्या हुआ, अभी आप देख रहे हैं हमारे जो इसमें सब टोटल था वो भी नहीं आ रहा है, ठीक है। और ये जो हमारा है टेबुलर फॉर्म में हो गया है, कॉम्पैक्ट फॉर्म से चेंज हो गया है। आइए चलते हैं फिर से आपको डिटेल से समझाते हैं।
जैसे मान लीजिए अभी आपने इस पर टिक किया तो अभी क्या होगा, ये कॉम्पैक्ट फॉर्म में हो जाएगा। ये देखिए इस तरह आपका आएगा, राइट, ठीक है। और फिर से मैं फील्ड सेटिंग पे जाता हूँ और अभी आपने जैसे इस पर टिक हटाया तो होगा क्या, देखिए यहाँ क्या लिखा है, ध्यान से पढ़िए, display labels from the next field in the same column, ठीक है। तो अभी आपका देख रहे हैं कि हमारा सेम कॉलम में ये डिटेल्स आ रही है, ठीक है। तो अगर हम इसमें हटा देंगे तो ये क्या होगा, हमारा सेम कॉलम से हट जाएगा, यानी टेबुलर फॉर्म में हो जाएगा। ये देखिए अब हमारा देखिए सेम कॉलम पे नहीं आ रहा, आप देख रहे हैं हमारा अलग कॉलम ये एम्प्लॉय का नेम बन गया है, राइट। तो ये इस सेटिंग का बेनिफिट है। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप ऐसा भी परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरे सेटिंग की ओर आपको बताते हैं। अगर मान लीजिए आपने इस पर क्लिक किया, display sub total at the top of each group, अगर आपने इस पे से सेटिंग हटाया मान लीजिए, ठीक है, मैं इस पर टिक करता हूँ, इसमें से आपने मान लीजिए क्लिक हटा दिया और ओके किया, तो अभी आपका क्या होगा, जो आपका सब टोटल है वो नीचे आने लगेगा। ये देखिए आप देख रहे हैं हमारा नीचे आ रहा है, पहले क्या था कि हमारा ऊपर आ रहा था। ये देखिए फील्ड सेटिंग पे गया, हम लेआउट एंड प्रिंट पे गए, तो अभी क्या था हमारा display sub total at the top of each group, तो हमारा क्या था टॉप पे आ रहा था, राइट। तो इस पर टिक करने का ये बेनिफिट्स है, यानी हमारे दोनों ऑप्शन आपको क्लियर हो गए। अगर आप इस पर टिक हटाएंगे तो ये क्या होगा, जो हमारा ये नेम है ये हमारा अलग कॉलम पे हो जाएगा, ठीक है, सिंपल में समझिए। अगर आप इस पर टिक कर देंगे तो ये सेम कॉलम पे नेम आने लगेगा, राइट। इस पर हटा देंगे, इस पर टिक अगर हटा देंगे तो हमारा क्या होगा, सब टोटल आपका नीचे आ जाएगा। अगर आप टिक कर देंगे तो सब टोटल आपका ऊपर आ जाएगा। देखिए यहाँ टिक किया है मैंने, ओके किया, तो अभी आप देखिए हमारा सब टोटल ऊपर आने लगा, राइट। चलिए फिर से चलते हैं। तो अभी हम इस पे जैसे क्लिक करेंगे show item labels in tabular form, तो अभी क्या होगा, हमारा ये टेबुलर फॉर्म पे हो जाएगा। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप ऐसा भी सेटिंग कर सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर फिर से बढ़ते हैं। दूसरा हमारा ऑप्शन क्या है, अब ध्यान से समझिएगा। तो अब हम इन तीनों ऑप्शन के बारे में बात करेंगे। पहला हमारा है रिपीट आइटम लेवल्स, तो इस पे जैसे हम टिक करेंगे तो अभी आप देखिए अभी आपका क्या एयरटेल है यहाँ, ठीक है, यहाँ एयरटेल नहीं आ रहा, राइट। यहाँ बी एस एन एल है, यहाँ बी एस एन एल नहीं आ रहा, आइडिया है, यहाँ आइडिया नहीं आ रहा, राइट। तो जैसे हम ओके करेंगे तो अभी आप देखिए हमारा ये रिपीट हो जाएगा, राइट। अगर आप चाहते हैं कि हमारी नीचे वाली भी रो फिल हो जाए जो हमारे ऊपर में डेटा है, तो आप इसे ऐसे भी परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। फिर से चलते हैं हम सेटिंग में। अब हमारा है insert blank lines after each item labels, तो इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो अभी आप देखिए हर आइटम लेवल के बाद आपका एक एक ब्लैंक रो इंसर्ट हो गया, राइट। फिर से चलिए हम ऑप्शन पे चलते हैं अपने फील्ड सेटिंग पे। अब हमारा लास्ट है, आप देख रहे हैं क्या है, show item with no data. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स और आपके लिए काफ़ी यूज़फुल भी है। आइए इसे समझते हैं, ठीक है। इसके लिए मैं पहले क्या करूँगा, इस चार्ट को प्रिपेयर कर लेता हूँ थोड़े और अच्छे से, ठीक है।
अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। उसके लिए आपको अपना कर्सर यहाँ पे रखना है, ठीक है, इसमें आपको नहीं रखना। अगर आप इस पर क्लिक करके जाएंगे फील्ड सेटिंग में, ठीक है, और आप यहाँ चूज करेंगे show item with no data, ठीक है, तो होगा क्या, अभी आप देखेंगे हमारा कुछ भी एक्शन नहीं हो रहा है यहाँ, राइट। तो हमें कर्सर यहाँ पे रखना है, ठीक है। उसके बाद जाना है फिर से फील्ड सेटिंग पे और यहाँ लेआउट एंड प्रिंट पे जाएंगे और यहाँ हम क्लिक करेंगे show item with no data, इस पर टिक करेंगे और ओके करेंगे। तो अभी आप देखिए मेरे पास क्या आ रहा है। अब आप देखिए ध्यान से समझिए, मेरे पास एयरटेल के अंदर आ गया किन कस्टमर ने कितने का रिचार्ज कराया था, ठीक है। ये यानी दो ही कस्टमर थे जो हमारे पहले आ रहे थे और हमारे पास उन कस्टमर की भी डिटेल्स आ गई जिन्होंने कुछ भी नहीं कराया है, यानी नो डेटा, आप देख रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसी के अकॉर्डिंगली अपना प्लान बनाएंगे ताकि हमारे ये सारे कस्टमर भी एयरटेल का सिम यूज़ करें और रिचार्ज कराएं, राइट। क्योंकि ये दोनों तो हमारे कस्टमर यूज़ ही कर रहे हैं। पहले हमारा डेटा था इस टाइप से, आप देख रहे हैं, ये देखिए अमित और अमृत मनी, इन्होंने रिचार्ज कराया था। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, फील्ड सेटिंग पे गया और लेआउट एंड प्रिंट पे गया और show item with no data, इस देखिए इसका मतलब ये, यानी अगर कोई डेटा नहीं है वो भी हमारे पास शो होने लगे। तो आप देख रहे हैं हमारे पास इसके पास जो भी यहाँ डेटा था ही नहीं, यानी एयरटेल में हमारे सिर्फ दो कस्टमर थे, बाकी में जो डेटा नहीं है वो भी यहाँ शो कर देगा। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप ऐसा भी परफॉर्म कर सकते हैं इस सेटिंग के द्वारा। तो हमारा ये वाला सेक्शन कंप्लीट हो गया फील्ड सेटिंग। अगर कोई आपको कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ आप मुझसे मैसेज करके पूछ सकते हैं कुछ भी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा आता है ये मूव। तो अभी आप देख रहे हैं हमारा कर्सर कहाँ है, अमित पे। तो हम मूव पे जैसे जाएंगे तो जैसे यहाँ लिखा है मूव अमित डाउन, तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अभी देखिए जस्ट हमारा अमित इसके नीचे आ जाएगा, ठीक है, डाउन हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं फिर से इस पर क्लिक करूँगा, अभी आप देखिए हमारा कर्सर फिर से अमित पे मैंने रखा है, अमृत मनी पे मैंने नहीं रखा, अमित पे रखा है। राइट क्लिक करूँगा, मूव करूँगा, मूव अमित अप, तो देखिए अमित हमारा अप हो जाएगा। तो इस तरह आपकी रिक्वायरमेंट है तो ऐसा भी आप परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं फिर से जाऊंगा मूव पे, ठीक है। तो यहाँ हमारा डाउन एंड इंड आपको कंप्लीट हो गया। अब हमारे पास तीन ऑप्शन बचते हैं, move employee name to beginning, move employee name to left and move employee name to columns. ये क्या है, जैसे आपने बिगिनिंग किया तो ये क्या होगा, देखिए जैसे मैंने टिक किया तो क्या होगा, हमारा स्टार्टिंग में मोहन आ जा रहा है। आप देख रहे हैं ये कैसे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, मैं आपको बता रहा हूँ। इसके लिए आपको क्या करना होगा, राइट क्लिक करिए, ठीक है, फील्ड सेटिंग में आइए, ठीक है, लेआउट एंड प्रिंट पे जाइए और इसको आप क्लिक कर देंगे, क्या ये वाला हटा देंगे, ठीक है। तो अभी हमारा हो जाएगा टेबुलर फॉर्म में, ये हो गया। तो अब आप इस कॉन्सेप्ट को समझिए। तो अभी आप देख रहे हैं हमारा कर्सर मोहन पे, जो कि एम्प्लॉय नेम है, और हमारा टेलीकॉम राइट साइड में है, यानी मोहन हमारा लेफ्ट साइड में है जो कि एम्प्लॉय नेम है, और टेलीकॉम हमारा राइट साइड में है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा। मैं मोहन पे जाता हूँ, जैसे मैंने मूव पे गया फिर से, और अभी मैं क्या करूँगा, move employee name to right. तो देखिए क्या होगा, तो हमारा जो एम्प्लॉय नेम था वो राइट साइड आ गया और हमारा जो कंपनी है ये देखिए लेफ्ट साइड हो गया। इसको आप लोग कैसे परफॉर्म करते थे मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे अभी मैंने क्या करूँगा, जैसे मैं एयरटेल को जैसे राइट करूँगा तो मेरा एयरटेल यहाँ आ जाएगा और एम्प्लॉय नेम मेरा इधर शिफ्ट हो जाएगा। आप लोग पहले क्या करते थे, अभी मान लीजिए हमारा एयरटेल यहाँ पे है, राइट, ठीक है। तो अगर आप चाहते कस्टमर नेम हमारा पहले हो तो आप लोग क्या करते थे, इस इसको हटाते थे, एम्प्लॉय नेम को पहले करते थे, उसके बाद टेलीकॉम लाइन को, या यहाँ से अप डाउन करते थे, राइट। इसी तरह करते थे आप लोग, जबकि आपको यहीं से डायरेक्ट आप परफॉर्म कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको एम्प्लॉय नेम को इधर शिफ्ट करना है तो आप क्या करेंगे, जस्ट मूव पे जाएंगे और एम्प्लॉय नेम क्या कर देंगे, राइट साइड में कर देंगे, तो आपका जस्ट इधर शिफ्ट हो जाएगा। राइट साइड में आप देखेंगे हमारा एम्प्लॉय नेम आ गया और ये हमारा लेफ्ट साइड में एयरटेल है। इसी तरह आप मान लीजिए इसको करना चाहते हैं, इस पर क्लिक करिए, मूव पे जाइए। अब इसको क्या कर देंगे आप लेफ्ट साइड कर देंगे, move employee name to left, तो जस्ट हमारा ये इधर एम्प्लॉय नेम हो जाएगा, उसके बाद हमारा टेलीकॉम आ जाएगा। तो इस तरह आप परफॉर्म कर सकते हैं मूव ऑप्शन का यूज़ करके। जहां आपका कर्सर होगा उसके अकॉर्डिंग ये परफॉर्म होगा। जैसे मान लीजिए मेरा मोहन पे है तो मोहन के अकॉर्डिंग यानी एम्प्लॉय नेम के अकॉर्डिंग परफॉर्म होगा। ये देखिए employee name to right, employee name to end, employee name to column. अब मान लीजिए आप लोग दोस्तों क्या करते थे पहले, अगर आपको एम्प्लॉय नेम को कॉलम पे लेना है तो आप लोग क्या करते थे, पहले फील्ड वाले एरिया से एम्प्लॉय नेम को उठाते थे और कॉलम पे यहाँ ले जाके ड्रॉप करते थे, राइट, इसी तरह करते थे। लेकिन आप डायरेक्टली यहाँ से भी परफॉर्म कर सकते हैं। आपको क्या करना है, बस इस पर राइट क्लिक करना है, ठीक है, उसके बाद मूव पे जाना है और move employee name to column. तो अभी आप देखेंगे हमारा एम्प्लॉय नेम कॉलम पे आ गया। अगर इसी तरह आप कंपनी नेम को कॉलम पे शिफ्ट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करिए, ठीक है, राइट क्लिक करिए, मूव पे जाइए, मूव पे जाने के बाद मूव टेलीकॉम टू कॉलम, तो अभी आप देखिए हमारा ये टेलीकॉम कॉलम पे शिफ्ट हो गया। तो यहाँ से भी आप परफॉर्म कर सकते हैं बार बार। अगर मान लीजिए आपका ये फील्ड यहाँ से आपने काट दिया है तो अभी आप इसको परफॉर्म करने के लिए आप क्या करेंगे, फिर से यहाँ क्लिक करेंगे, ठीक है, show field list करेंगे और फिर यहाँ से जाके परफॉर्म करेंगे। तो काफ़ी टाइम लग रहा है। अभी मान लीजिए मुझे फिर से इस कंपनी नेम को रो में मूव करना है तो मैं क्या करूँगा, फिर से इस पर क्लिक करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, मूव पे जाऊँगा, मूव टेलीकॉम टू रो, तो ये देखिए हमारा रो पे हो गया। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो को पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कमेंट कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। यह हमारा मूव है, ठीक है, मूव आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब हमारा क्या है, ये रिमूव एम्प्लॉय नेम, तो ये क्या है इसको समझ लीजिए। मान लीजिए आपका कर्सर यहाँ है, आप इसे रिमूव करना चाहते हैं इस फील्ड को, आपको फिर शो फील्ड करने की जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए आपको इसे रिमूव करना है, इस वाले फील्ड को, एयरटेल कंपनी वाले फील्ड को रिमूव करना है, राइट क्लिक करिए, रिमूव टेलीकॉम, तो आप देखेंगे हमारा टेलीकॉम रिमूव हो चुका है। इसी तरह अगर आप एम्प्लॉय नेम को रिमूव करना चाहते हैं तो एम्प्लॉय नेम पे क्लिक करिए, राइट क्लिक करिए, रिमूव एम्प्लॉय नेम कर दीजिए, तो ये एम्प्लॉय नेम हमारा हट जाएगा। हमें बार बार यहाँ से show field list नहीं करना है और यहाँ से नहीं हटाना है, राइट। तो चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अब हमारा आता है क्या, ये हमारा हो गया मूव हो गया, ठीक है, रिमूव हो गया, फील्ड सेटिंग हो गया, ठीक है। ये वाला ऑप्शन हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, ठीक है। show field list आपको पता है, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो हमारा फील्ड आ जाएगा, ठीक है। राइट क्लिक करेंगे, हाइड फील्ड लिस्ट क्लिक करेंगे तो ये फिर से हाइड हो जाएगा, राइट। और हमारा ये एडिशनल cell actions, ये क्या है, इसका मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और ऊपर आई बटन पे भी मैंने दे दिया, आप जाके चेक कर सकते हैं। काफ़ी कमाल की सेटिंग है ये भी। इसको आप नॉर्मल भी यहाँ क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे तो ये आता है ऑप्शन एडिशनल cell एक्शन, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, जय हिंद।